कि उम्शांति हम सबी बहुत उमंग और उच्छा से स्री गणेश जी का आगमन का इंतसार कर रहे हैं स्री गणेश एक बहुत बुद्धी की देवता विध्ण बिनाशक देवता और उसके साथ साथ हर कार्यों में सफलता बिराने बाली देवता जिनका हम बरिश्रथा के साथ भावना के साथ हम सभी इंतसार कर रहे हैं वास्तों में स्री गणेश जी इनका जो आवान करते हैं और इनकी पूजा करते हैं इसमें कई सारे अध्यात्मिक रहस्ये समाई हुए हैं अगर हम इन अध्यात्मिक रहस्यों को अपनी जीवन में धारण करते हैं हैं तो सच मच है हमारे जीवन पे कई सारे विखनों का विनाश हो जाएगा हमारे जीवन में सूख आज रगायबा दुखों का विनाश हो जैगा हमें सफरदा मिलेगें या में इसके लिए हम in tenila हम स्री गरी को बहुत ऑच्छी तरसे अध्यात्मी जानना है। सबसे पहली बात सिर्गणिष जी की की रूप की बारे संब जानते हैं। स्री गणिष जी का जो हम सेर दिखाते हैं वो सेर है हादी का और वो सेर को विशीर रूप से हम दिखाते सब से पहले छोटी सी आख़े, वास्तों में स्री गणेशी काफी बड़े लेकिन आखे इतना छोगी से बहुत बारिक है। हम कह सकते हैं यह प्रतीक है परक्राइण की शक्ति है। हम अपनी जीवन में जो भी लक्ष रगते हैं, जो भी विजन रगते हैं, उस विजन के ऊपर complete focus रहे हैं। हम जो भी चीज को, जो भी व्यक्ति को देखते हैं, जो भी व्यक्ति, रलेशन्शिप हमारे जीवन में हैं। या फिर हम उन्हें उस रलेशन्शिप को आगे बढ़ाना चाते हैं, तो हम पहले उनको अच्छी तरस से परके। परक्ना means what is right, what is wrong, गलत क्या, सहीं क्या। तो हम दोके से बच्चाने हैं। और इस परक्ने की शक्ति को कदम कदम पर हमें यूज करना है। दूसरा, गणिश जी की जो कान बताए, बहुत लंबे, सुपड़े जैसे कान हैं। इसका भी बहुत सुपड़े अर्थ है। जैसे वो सुपड़ा, वो क्या करता है। फ्लिटर करता है अनाच को। जो भी कच्रा है, उस कच्रे को फेक देता है। और जो भी अच्छाई है, जो अनाच है, वो अंदर रह जाता है। हम लोगओं से बहुत सारी बाते सुनते हैं। बहुत सारी सिटुफंशन्स, हम सभी के जीवन में आती हैं, जो कई बारнееगितिव हो दे हैं। हमारी जीवन में कुछ घटनाए, निगिटिव हो पीछाती हैं। एक बहुत अच्छी बाद करें। भिघिए मोगेजिवक SW फोर्थ दें, सिर्फ पॉजिवक है बार बार अपने मन उपने लक्ष दें भुज़े वुजे इस घट užद शिर्फ पउजटिव Темß लीगेज इसमें अच्छा क्या हुगा अच्छा क्या हुगा बार बार अपने को लिन्स किसी ने मुझे लेवन दिया मैं उसका लेवन रेट बना के दूँ किसी ने मुझे ग्रानी दी किसी ने मेरी निंदा के उस निंदा मैंसे भी मैं अपने लिए कुछ बहुत अच्छा चालेंज स्विकार दूँ तीसरा रनेश जी काम विशेश रूप से देखते हैं सून्ड हाथे की सून्ड नहीं काफी लंगी लाते हैं उसकी विशेश्ता है काफी फ्लेक्सिबल वो सून्ड एक बड़े से बड़े प्रुक्ष को जमेन से उखार कर फेक सकती है तो बड़ी सून्ड अपने उसी सून्ड से वो शिवजी का अविशेख कर सकती है या उग्यों पर पुष्प भी आरपन कर सकती है इस इस कॉल फ्लेक्सिबल अपने जीवन में बैलन्स एकना है बैलन्स कौंसा? लव एंड लॉग रमनिक्ता और सिरियसमेस बैलन्स से नम्रिता स्वाविवाद जब हम अपने जीवन में बैलन्स को लाते हैं उससे हमें बहुत सारी ब्लैसिंस मलती जाते हैं उसके बाद गणिशी को विशेश रूप से अब दिखाते हैं उनको पहते लंबों दरब दामर उनका जो पेट है कफी बड़ा है लंबा है वैसे बड़ा पेट हेल्दी बॉड़ी की निशाने नहीं है लेकिन स्री गलिशी को बड़ी हमने युक्ती युक्त यथात रूप से दिखाया है यह हमें बताता है सिखाता है समाने के शक्ते भावर तो अच्वेश्ट बहुत कुछ इस जिन्दगी के सफर में चलते चलते बहुत कुछ हमें सुनने को मिलेगा बहुत सारे ऐसे रिष्टे मिलेंगे किसमें कुछ प्लस होगा कुछ माइनस होगा किसमें कुछ कमिया होगी किसमें स्टाइंस होगी लेकिन मुझे च्रेरान, मुझे अगर ईस जिंदगी में आगे पढ़ना है, तो ह्रें को उसके गुणों, दूश के साथ स्विकार करना है, मुझे अक्स 포인 करना है। इनके अंदर ये कमी है, वो कि हम जानते हैं, इनके अंदर ये कमी है, जानते हैं, इससे हमारा मन काफी शान रहेगा, हम जो फालती में बोलते हैं किसी के बारे में बाई हो जाएगा, हमें उस व्यक्ती में भी अच्छाई दिखा शुग हो जाएगे, और इससे हमारी टीम of person, so I will be liked by people, loved by people, उसके बाद गणिजी को विशेश रूप से चार हाथ दिखाते हैं, एक हाथ में दिखाते हैं विशेश रूप से पर्शू, यह पर्शू माना जिसको हम क्याते हैं बंधन कातने बारा, कई बार हम सभी ने अपने आपको अपने मन के बंदनों से बांद दिया हैं, बाहर के बंदन नहीं होते हैं, अपने मन के बंदन, खुश नहीं रेना हैं, अपने आपको सजा देंगे, बंदन अपने आपके दुखी करेंगे, व्यर्त विचारों का बंदन, व्यर्त संकल्पो इस बंधन को मेरे सिवार और कोई काट ले सकता मुझे अपने बंधनों को पहले पैचानना है This is my bondage, I have to cut that क्योंकि जब तक हम अपने बंधनों को काटेंगे नहीं तो पुझे मुप्ती कैसे मिलेगी कई बार मैंने रडे कीए हुए बंधन मैंने रडे रोड मेरे जोभी मन के विशार या action से वही तु मेरे Bazًग में प्रॉब्लेम क्रीट करते तो मुझे उनको वह आई के दूसर काट में है कमल पुष्कन स्री गनेश ची को कमल बहुआ पुझे है कामल ये प्रधीक है, फ्योरेची, पवित्रता का, कीचड में उत्पत्ती होते हुए दिए, अपने परसा रखी, अपने कुश्फू द्वारा, अपने रंग रूप द्वारा, चारू और फैराता है, मुझे अपने वर्क प्लेस पे रहते हुए, अपने घर, परिवार, सब जग रहते हुए, मुझे अपने आपको पवित्र लखना है, कामल के तरफ खिरुते रहना है, तीसरा, उनके तीसरे हाथ में है, मोदब या लड़ू, स्री गणे जी के अतीप रिया, आपकी कारण हुआ, हमारी तीम की कारण हुआ, हम, मैं के तीसरे हुआ, मैं के बचार हम, जब मैं के बचार हमारे में हम आजाएगा न, अहम नहीं, हम, और जब हम आजाएगा, तो हमारे रिष्टे बहुत सुंदर होते जाएगा, अहम और वहन हमारे रिष्टों को नश्ट करता है, और हम का भाव, वई का भाव हमारे रिष्टों को जोड़ता है, और उसी का प्रतीक है, मोदत या लग्टू, उसके बाद उनका एक हार दिखाया आशिरवाद का, जब हम इन सब गुनों को धारन करते हैं, हम, अपनिा, आपको भी बलेस करते है, दियान में रखना, हमारा सब्णाव, हमें blessings देता है दिलाता है या फिर हमारा सभाव हमें श्राब दिलाता है लेकिन अगर हम इन सब बातों को अच्छी तरह से दारण करते हैं तो कदम कदम पर हमें आनद निर्टा चाहेगा अपिसके बाद गरेशी की जो मूरती दिखा दे है बैठी हो मैं एक पैर पर दूसरा बैर कि इसका अर्थ है एक पैर लोपर दूसरा पैर नमेचे टाज मैं एक प्रूसर में अटर्ण national नियारापन और प्यारापन कहीं लोग इतने किसी के प्रीय हो जाते है इतनी ही प्रीय हो जाते है कि जो के नियारा हुए बात होती है is रहे किमा हाले बियाराग। अर प्रत्या चेहरी होती है..? NO.. This is not love, this is attachment. Shri Ganesh ji, हमें सिखा रहे हैं, आपका जो भी काम करना है, आपका जो भी काम करना है, 100% attachment के साथ परो. ताम पूरा हुआ, बीड़ दान आज. Balance. और सबसे लास्टे, इतने बडे Ganesh ji, और उनकी सवारी दिखाने हैं, चुहरे हैं. चुहा कितना? चुहरा साथ. Can you imagine this? इसके पीछे का बहुत सुन्दर रहसे हैं. इसका मतलब इतनी सारी विशेष्टा होते हुए भी ही, उनोंने अपने आपको निर एहनकारी रखा है, निर विकारी रखा है, उस माया को उस विकारों को जीता है. चुहा, यह प्रतीक है विकारों का बाचे का. मालूम में कहां से घुसा आजाएगा, कहां से जिल्सी आजाएगी, कहां से भाय आजाएगा. मुझे अपनी अंदर आने वाले, कभी भी आने वाले इन विकारों को जीतना है. यह मेरी जिन्दगी का लक्ष हो. जब हम इन सब बातों का अर्ग अपनी जीवन में धारन करते हैं, तो सच मुझे हम क्या बन जाते हैं? निर्विखन, विखन आते उवे भी, निर्विखन, कोई भी मिखन वार करने आएगा, विजे का हार पहना के चला जाएगा. दूसरा, सफलता की मूर्ती बन दे जाएगे. सिर्फ गनेची की पूजा के साथचा, आओ, हम इनके सद्यात्मिक रहसे को उधारन करें, और हम भी उनकी तर्व मास्टर विखन विनाशिक बनें, मास्टर सुखकलता, दुखहलता परें. इस गनेशोचों के निमत से आप सबको बहुत सारे शिक काम आएगे. ओूश।